Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे viral Rose sleeves, जो कि आजकल काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले हाफ sleeves का पैटर्न चाहिए होगा। तो हाफ sleeves की कटिंग, stitching, ड्राफ्टिंग सब कुछ मैं बता चुकी हूँ, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना, ठीक है जी। फिर हमने क्या करना है, उस पैटर्न को इस तरह से हमने सेंटर से कट करना है और ऊपर से हम हल्का सा छोड़ देंगे और वो कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है जी। अब हमने इसको खोलकर एक फैब्रिक पर इस तरह से ऐसे रख लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको रखना है और अब चौक से हम जो है इस तरह से ऐसे निशान लगा लेंगे, या फिर आप इसको पिनअप भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी काट सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। और ये ना थोड़े से ना स्टिफ फैब्रिक पर ही बनाना तब ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मतलब जो बहुत हल्का फैब्रिक होगा ना उस पर ये अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा सा जो स्टिफ फैब्रिक होगा उस पर बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो आप लोग उस पर ही इसको जो है ट्राई कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से जो है हमने इस पर निशान लगा लिए हैं। अब जो इस तरह से ऐसे स्क्वायर बन रहा है वहाँ पर भी हम ऐसे इसके निशान लगा लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इस पैटर्न को हमने हटा हटा लेना है और जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं ना, सेम वैसे ही वैसे जो है हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर देनी है। और किसी गाउन वगैरह में या किसी बेबी फ्रॉक में आप लोग इसको बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगी। तो देखिए इस तरह से जो है हमने इसको साइड से भी कट कर दिया है। अब हमने क्या करना है, एक ना हम जो सिंपल sleeves होती है ना उसका भी इसको कट कर कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने फैब्रिक को डबल किया है इस तरह से और उसके ऊपर पैटर्न को ऐसे डबल करके रखना है और फोल्ड वाले साइड आप लोग फोल्ड वाला साइड रखिएगा और खुली साइड आप लोग खुला साइड रखिएगा। तो देखिए इस तरह से हमने पहले उसको मार्क किया और अब उसकी भी जो है हमने कटिंग कर लेनी है। तो एक तो बिल्कुल हमने हाफ sleeves कट करनी है इस तरह से ऐसे, और एक उस तरह से जैसे सेंटर से पैटर्न कट करके हमने इस तरह से ऐसे कट करनी है। तो देखिए दोनों मैंने कट कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है, इसको हम इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे और जो निशान है वहाँ तक हमने इसको, जो हमारी ऐसे ट्रायंगल शेप में जा रही है ना नोक, वहाँ से लेकर हमने जो हमारा निशान है वहाँ तक हमने इसको स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से करीबन हल्का सा मार्जिन छोड़ते हुए हमने शुरुआत में इसके पक्का करना है और जहाँ तक हमारा निशान है वहाँ तक हमने इसको ऐसे पक्का करना है और धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे और यहाँ से जो है हल्का सा कट भी कर देंगे इसको ताकि अच्छे से जो है ये बैठ सके। अब हमने इसको इस तरह से ऐसे आगे की साइड पलट लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से बिल्कुल अच्छे से आप जो है इसकी नोक निकाल लीजिएगा। तो देखिए मैं एक जो है पेन की हेल्प से इस तरह से इसकी नोक को निकाल ले रही हूँ और बहुत तेज़ नहीं करना है यहाँ पे, कई बार क्या होता है कपड़ा भी फट जाता है, तो बहुत तेज़ नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से कुछ ये हमारा हो जाएगा और अब हम यहाँ पर इसको शेप देंगे बहुत अच्छे से। ये देखिए इस तरह से हमने इसको शेप देनी है। तो ये कुछ जो है रोज़ की तरह लगेगा, जैसे हमारा बंद वाला फ्लावर होता है ना रोज़, उसकी तरह जो है इसका लुक आएगा। अब हमने जो sleeves कट की थी उसको हमने इसके ऊपर रखना है इस तरह से और यहाँ पर हम करीबन हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से ऐसे इस पर सिलाई लगा लेंगे सीधी। और जो ये sleeves रखनी है आपने ये सीधे से सीधा मिलाकर रखना है, ठीक है। उल्टा साइड हम ऊपर की साइड रखेंगे और सीधे से सीधा मिलाकर रखेंगे।
तो देखिए इस तरह से हमने नीचे की साइड ऐसे जो है सिलाई लगा दी है। अब हमने इसको ऐसे पलट देना है। तो जी इस तरह से जो है हम बैक साइड इसको ऐसे पलट देंगे और अब यहाँ पर हमने जो है फिनिशिंग की सिलाई लगानी है। और ये वाली सिलाई ना आप बहुत किनारे पर लगाइएगा, जितने किनारे पर आप ये वाली सिलाई लगाएंगे उतनी ही जो है फिनिशिंग आएगी आपके sleeves में। और बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि ये जो आपका फ्लावर है ये बिगड़ जाएगा या कुछ हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा इसमें, बहुत अच्छे से ये बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी। तो देखिए इस तरह से हमने इस पर पूरे पर सिलाई लगा लेनी है। अब हमने क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह रहेगा, धागा रहेगा या फिर पलट कर जो भी थोड़ी बहुत sleeves एक्स्ट्रा रहेगी उसको कट कर देना है। अब देखिए ये कुछ इस तरह से रहेगा। अगेन हमने अपने फ्लावर को बहुत अच्छे से ऐसे संभालना है और बिल्कुल अच्छे से शेप दे देनी है। ये देखिए इस तरह से। और सेंटर से ना हम जो है हाथ वाली सुई में धागा डालकर एक यहाँ पर जो है टांका लगा देंगे ताकि जो हमारा फ्लावर है वो बिल्कुल अच्छे से एडजस्ट हो जाए और इसी तरह से बैठ जाए। तो देखिए यहाँ पर एक टांका लगाकर पीछे की साइड में ऐसे इसको जो है एक पक्का कर दूंगी और धागे को कट कर दूंगी। ये देखिए, तो देखिए आप बैक साइड से भी हमारी कितनी अच्छी फिनिशिंग आ गई और जो हमारा फ्लावर है वो भी बिल्कुल ऐसे ही रहेगा। ये देखिए इस तरह से। और अब हमने क्या करना है, इसको हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हमने जो है जो हमारी फिटिंग की सिलाई होगी उसको लगा देंगे। शुरुआत में पक्का एंड then and में पक्का, जो भी थ्रेड वगैरह है उसको कट कर देंगे। और इसको आप किसी पर भी जो है बनाएंगे तो बहुत अच्छे से बन के तैयार होगी। I hope कि आप लोगों को जो है आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा।